Bal Gangadhar Tilak के ऊपर बुक लिखी थी फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट, ये एक ब्रिटिश पत्रकार ने लिखी थी जिसका नाम था वैलेंटाइन कैरोल। जब ये बुक बिकी all over the world, India में भी ये बिकी, इंडिया में पढ़ी किसने? बहुत से लोगों ने। तो गंगाधर तिलक ये पढ़े लिखे व्यक्ति थे, एडवोकेट थे, ये लॉ कर रखी थी। तो इन्होंने ये किताब पढ़ी तो इनको पता लगा ये बुक तो इन्हीं के ऊपर लिखी हुई है कि भारत में भड़काने वाला कौन है, उसका पिता कौन है, फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट कौन है, Bal Gangadhar Tilak. जब ये भड़के और ये उठे, ये पहुँच गए कहाँ? इंग्लैंड। बोला मैं तो बस तुझे देख लूँगा। वहाँ पर कोर्ट केस लड़ा, कोर्ट केस हार गए, वापिस आ गए। पर आयरलैंड में डबलिन के अंदर एक लेडी रहती थी जिसका नाम था एनी बेसेंट। एनी बेसेंट ने जब ये किताब पढ़ी, शी वो बहुत ज्यादा क्यूरियस होगी इस चीज को लेकर कि ऐसा भी क्या इस व्यक्ति में है जो अकेला दम रखता है किस चीज का, दंगे करवाने में। तो ये बहुत ज्यादा क्यूरियस होगी। ये आयरलैंड से स्पेशल महाराष्ट्र आई, पुणे के अंदर Bal Gangadhar Tilak से मिलने। आते ही कुंडी खड़काई, खड़काते ही पूछा कि क्या मैं तिलक जी से मिल सकती हूँ? बोला yes I am Tilak. What? बोला व्हाट क्या? बोला मैंने ऐसी किताब पढ़ी है आपकी। तो बस बाबू भैया तिलक जी ने बिठाया, पानी वानी पिलाया और बोला ऐसे मेरे बस मेरे को पता ऐसे ही बना दे, मैं तो शरीफ आदमी हूँ, मेरा नाम तो ऐसे ही आ गया। बोला फिर तो एनी बेसेंट ने जब इनसे वार्तालाप करी तो एनी बेसेंट ने कंक्लूजन निकाला, बोला कि आपको पता है अंग्रेज आपके देश में आके इतना फायदा क्यों उठा रहे हैं? बोला क्यों? क्योंकि उन्होंने आपको हिंदू मुस्लिम में बांट रखा है और आपकी हिंदुओं में भी एकता नहीं है। बोला फिर क्या किया जाए? बोला सबसे पहले आप सभी जातियों को एक मंच पर लेके आओ। बोला मतलब? बोला सबसे पहले शुरुआत करो हिंदू मुस्लिम की। बोला आप उनको एक मंच पे लेके आओ। बोला तिलक जी आप ही कर सकते हो ये काम। अब कोई लेडी कहे किसी मर्द को और वो मतलब मना कर दे, ऐसा हो सकता है? तिलक बोला ठीक है। तिलक पहुँचा मोहम्मद अली जिन्ना के पास और जिन्ना को बोला, बोला जिन्ना देख ऐसी ऐसी बात है, तेरे को आना पड़ेगा कांग्रेस के सम्मेलन में। जिन्ना बोला मैं क्यों आऊं? बोला देख फिर मैं तेरे को घर से उठा के लाऊँगा, अच्छा लगेगा? बोला समझा कर, मैंने तेरे आज तक तेरे साथ जबरदस्ती करी है? बोला नहीं। तो मैं किसी वजह से कर रहा हूँ ना तेरे साथ? बोला हाँ। बोला आ जाइयो, और बोला शराफत में आइयो, ज्यादा उछलने की जरूरत नहीं है। तो तिलक जी और एनी बेसेंट की मदद से, तिलक जी और एनी बेसेंट की मदद से सम्मेलन होता है अगला कांग्रेस का, जिसको कहा जाता है लखनऊ समझौते के नाम से जाना जाता है, लखनऊ पैक्ट, लखनऊ समझौते के नाम से जाना जाता है 1916 में। कब हुआ? 1916 में। और 1916 के अंदर जब इसका कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया, उनका नाम था अंबिका मजूमदार। जो कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनाया गया था उस टाइम पे, उसका नाम था अंबिका मजूमदार, अंबिका मजूमदार। और ये पहली बार ऐसा हुआ जिसमें क्या हुआ इस पैक्ट में कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक ही मंच पर आ गए। कांग्रेस और मुस्लिम लीग क्या थे, एक ही मंच पे आ गए।
ये पहला ऐसा, पहली बार ऐसा हुआ कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक ही मंच पे आ गए। और ये ऐसा किसके कारण हुआ? तिलक जी और एनी बेसेंट के कारण हुआ। यह सिलसिला चलता रहा 1921 तक। ये सिलसिला चलता रहा दोस्तों 1921 तक। 1922 में मुस्लिम लीग क्या हो गई? अलग हो गई किससे? कांग्रेस से। बोला हम तो अलग चलेंगे। क्यों? क्योंकि दोस्तों इससे एक साल पहले एनी बेसेंट 1921 में वापस चली गई थी। कहां पर? आयरलैंड। अब ये क्यों गई? क्योंकि 1 अगस्त 1920 को तिलक जी की मृत्यु हो गई थी बीमारी के कारण। आई बात समझ में? 1922 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग अलग हो गए। क्यों है? एनी बेसेंट 1921 में चली गई, उनके जाने का कारण क्या था? तिलक जी। आई बात समझ में? Do you get my point? तो ये।